नमस्कार स्वागत है आपका हरियाना का दिन भर का तवाम अपडेट लेकर एक बार फिर हम हाजर है पीटी सी नियूज हरियाना देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ धरम प्रकाश बुलिटन की शुरुआत करते हैं पिछले नौ दिनों से देश में लगातार पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं ऐसे में लोगों में खासी नाराज की है और आज भी हरियाना के कई जिलों में इसे लेकर प्रदर्शन हुए है अमबाला में भी कॉंग्रिस ने इसे लेकर विरोध प्रदर्शन किया है कॉंग्रिस ने पेट्रोल डीजल और गैस सिलेंडर की लगतार बढ़ती कीमतों और बढ़ती महंगाई के मुद्दे पर ये प्रदर्शन किया है मुलाना के कॉंग्रस विधाय कवरण चौधरी ने इस प्रदर्शन का नित्रित्व किया उन्होंने कहा कि बीजेपी द्वारा पैदा की गई ये महंगाई सिर्फ अमीरों को फाइदा पहुचा रही है और बाकी घरीब और मध्यम वर्ग को कुचला जा रहा है उन्होंने कहा कि देश की जनता को तिल तिल कर तड़पाने का काम ये सरकार कर रही है और इससे हर कोई परिशान हो रहा है महंगाई मुक्त भारत ये देश की जनता चाहती है बारतिये जनता पार्टी को वोट पड़ी थी कि वो आम जन के लिए अच्छे दिन लेकर आएगी लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ आज जनता चाहती है कि हमें महंगाई मुक्त भारत चाहिए और उनकी अवास को गुझवाने के लिए हम आज सडकों पर बैठे